तो पढ़ी है एंवर, बहुत ही दिल्चस्प किताब है वाकी बानू, किताब पढ़ने कमाद बला ही मसा है अच्छा बानू, बाई बानू, किताब है झाल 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 कि नचल झाल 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 कहीं देखा न सुना, कहीं देखा न सुना, मैंने दुनिया से अलगी जब उसे देखूं, तो दिल मेरा मचल जाता है मेरी आखों में मुहबत का नशाचा आता है ऐसा जलबा है जो बस मुझे को नशल आता है उसकी हर बात में है ऐसा अन्दाज नया कहीं देखा न सुना, कहीं देखा न सुना, मैंने दुनिया से अलगी देखने बालो जरा मेरा मुकतर देखो मैंने जो चाहा वही पाया दिल बर देखो मेरा अन्दाज मेरे इश्क के बर देखो दिल के वीराने में एक हदी फूल खिला कहीं देखा न सुना, कहीं देखा न सुना, मैंने दुनिया से अलग भोले चेहदे पे है बुस्से की अदा का गहना क्यार है दिल में निकाहे है खपा क्या कहना मेरे महबू के दंगे चपा क्या कहना उसर बर हम है मगर धंग है सबसे जुदा कहीं देखा न सुना, कहीं देखा न सुना मैंने दुनिया से अलग वैजा महबू बुचुना कहीं देखा न सुना, कहीं देखा न सुना मैंने दुनिया से अलग शर्म नहीं आती? आती है तो चली जाती हजार रुपे कोट का बेड़ा घर कर दिया ने किसने कहाँ तो पोट पहने के लिए? दिल ने? यह दिल है बड़ी बुरी चीज़ किसी पे आजाए सही अजीव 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 भरकतें करता है मैं कैसा हूँ? फिर वोई गुस्त कवी कबाद प्यार से बात कर लेना सहत के लिए अच्छा होता है मुझसे फजूल बाते मत यह परो प्यार करके तो देखो फिर महबत के सिवा हर बात फजूल मालूब होगी यह प्यार महबत सब बेकार बाते हैं मुझे किसी से महबत ने? नहीं है तो हो जाएगी इस मर्स का तबियत से बड़ा ग्यार तालुक किसी पर यह बीमारी फॉरा नशर करती है जैसे मुझे कर और किसी पर आइस्ता आइस्ता जैसे तुछ पर यह राजा का बहरो पुदार का दानी पर जब तो देख मेरा हाथ छोड़ आपको गाड़ी दूसरी लेने जी पेटरोल खत्म हो गया तुम तक सिवर्ट को भी समय नहीं आते हैं बगार पेटरोल के चला करेंगी लो क्राया और जी रख ले इस से अपने बच्चों के लिए चांगिया खरीद लीजेगा में चाहिए हैं कोई बात लिए चलिए अरे बुलफाब तो सवारी क्यों उतादी तो सवारी तो इसे अच्छी थी इतने दिने कोई बात तो मिला सवारी कि प्रादी के पेटरोल खत्म मैंने का ये चोगड़ा को है चांगियो इतना मुक्तसर शागिद रखनादी करन्ट लगाए बस इसमें यही खराबी चिर्चड़ा वाट तो चिर्चड़ा ये लाउंच रहा बात सुना इतने कम उमर शागिद न रखा करो जमाना बहुत खराब तो इस शागिद में फर्त होता है मैंने तो इससे बहुत कुछ सीखना है अच्छा जा जा अमें ठेल जा कफा हो गया मेरा या पादा नहीं अब गाड़ी कब थेगा तो घबराता क्यो है मेरी गाड़ी ले जा और तू क्या करेगा मैं तुमारे होने वाले भावी से से कुछ रोमेंटिक बाते करूगा तू मुझे एक जगा ड्रॉप कर देना और शाम तक आश कर देना जाल जल यह कौन की जगा बस अपना घारी समझो और वो रही तुमारी भावी लख दी की ज्यादा पाइदा रोती शाम को गाड़ी यही दे जाओ अच्छा कर दो कर दो जुप पनाशी लो, जा भी दो, ए, ये पकड़ो, क्या बावलाद, जैसे तुम जानते नहीं हो, तब इसमें कुछ नहीं है, कब तक बच्टे रहोगे, तुम जा सकते हैं, ये तुम्हारी मखरूती हुई है, ये संगे मरमर से तराशी हुई बाहें, ये अकोती होंट, और ये जील जैसे गहरी पांके, जिन में दूब जाने कुछ दी जाता है, और ये लाइफ पाइसाब उनके बुंदे, मेरा मतलब है के वीनस के मुझसमे सा तराशा हुआ बदन, और ये मेरे जैसी पत्ली कमर, गुलपा, जी, तुम वाकई मेरे आशिक हो, तो और क्या मैं आपका भांग जाओ, ओ शागा, मैं तो सारे जिंदगी के लिए सेट अपने, ये ले भाई अपनी गाड़ी की चाविए, किस मुसीवत में फशा दिया, क्योंकि क्या हुआ, ये ह तुम्हारे दोज तैसी पी है, कैसा लगा, बेरी है, क्या करता है ये, टेक्सी चलाता है, अपना निर्चे बहुत खाता है क्यों, क्या हुआ, होना क्या था, मैं लगा गाड़ी ठीक होगे, मैंने कर छोड़ी खरा आथ, बस घुस्ते में आ गया, मुझे राज्टे में छो उस्तार, इस चोटे मिस्त्री को समझाओ ना है, चुपकर यार, यूँ बाजी का बेरा गर्ग करने लगा है, ये क्या करो, चक पेखो, आया यार, ची कहते हैं, बद तुम अप्रच, आप करो, ये चोटे मिस्त्री के बच्चे हैं मेरी गाड़ी, ओ फोर सुपो आना सुप ये चोटा मिस्त्री क्या से लिक्का उठाओ, ये को ये बाज क्या है, हाँ, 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 इसी बाज़्चा की दुरूरती, मरवादिया ने सेक्सी ड्रेवर ने क्या कहते हैं, ए चोटे मिस्त्री, या चोटा-चोटा लगा रखा है, गाड़ी कल सुपा ले जाना, मिन साथ, मिन साथ, मिन साथ, टेक्सी आज़े, हैं, टेक्सी, अपने गाड़ी को क्या हुआ, हुदूर अभी वर्क्षाप से नहीं आईए, आज टेक्सी में चली आईए, हमें टेक्सी में चली जाना अच्छा नहीं लगता, हम अपने गाड़ी में जाएंगे, चली चली कॉलिश का वस्त हो गया हम तूम नहीं जाए यह मेम सहब की बच्ची अभी तुम इतनी बड़ी नहीं कि तुम्हारी पिटारी ना कर चकूँ यह लो पांच रुपए उचाओ के तरह में हो चलो कॉलिश चलो कॉलिश अरे रे ताव लुपए यह सब क्या है यह सब तुम्हारी गाड़ी है मुकामल ओरहालो लुपए इसकी क्या तरह मिस्टरी मैं हूँ यह तुम काम कराना है तुसकी क्या तुम तुम गदा गाड़ी मंगाओ और मलबा उठा कर ले जाओ यह सारा मलबा उठा कर कहा ले जाओ खराबी एंजिन में थी तुमने बॉड़ी वील खिर्की दर्वादे सब खोल दिये इसके खिर्की दर्वादे भी खराब थे टैक्सियों के दर्वादे तो खड़कर करता ही है यह कौर थी किसी साहब की गाड़ी है एक तो तुम्हारा जिर्की के राज इतनारी गरदंदबोच ले फिर्किया करोगे इस गाड़ी के तो शीशे भी नहीं चाटते है शाबज गयता है बेख मिस्त्री मुझसे को गलती होगोई हो तो माफ काती है माफी की क्या बात है तुम हमारे कस्टरमर हो और काम हम तसलिका करते है तुम्हार इस गाड़ी पूरी प्राक्टी चन कर देंगे लेकिन ये पूरी प्राक्टी चन कब तक होगी यही कोई आज दस्री आज दस्री इतनी लंबी शुजा अब यह मैं फूका बर जाओंगा बेश्टी के बच्चे तमीसे बात करो नहीं तो मलबा उठागर बाहर भेंदूगा इस आज दस्रीम की मुद्द में कोई कभी नहीं हो सकती नहीं ज्यादा तंग करोगे उस ज्यादा दीन लगेंगे जो आप काम करें लो अच्छ अनवर अनवर इस बेरुखी का सबब क्या है उसुर बताए बगए सजा क्यों दे रहे हैं उसुर तुम्हारा नहीं मेरा है तो फिर मुझे क्यों नाराज है तुम्हीं नाराज किसे क्या अनवर बातों के नस्तर ना लगा जो कुछ कहना है एक ही सांस में कह जाओ आज तक तुम्हारा अपना सांस एक ही समझतरा लेकिन इस लेकिन के बात जो भी कुछ दिल पे हैं कह जाओ अनवर मुझे कुछ नहीं कहना तो फिर ये बेरुखी क्यों तुम्हें इससे क्या फरक पड़ेगा लेकिन करो अनवर मेरे दिल की हर थड़कन तुम्हारा नाम लेती है ए यही बाते तुम्हें उस टेक्सी ड्रावर के गलें बाहें डाल के कही हुए इसके बाद तुम जूट बोलो लेकिन कल मैं सच्चाई को अपनी आखों से देख चुका हूं तो फिर आओ मेरे साथ अपनी आखों से भी देखो और कानों से भी सुनो सच्की से कहते हैं और यहाद गुट बोला है क्या फरेदिया है तुम ने मुझे अपनी इकत्सम दी थी ना किसी से ना कहना कि तुम टेक्सी ड्रावर की बहन हो और यह कहता है कि ठैरिये तश्रीफ रखे मेरे बारे में आप जान गए है कि मैं बानू का बाई है अपने बारे में आपने कुछ नहीं बदर रहे हैं जी मैं बानू का किलासवेल हूँ, और मेरा नाम अनुवर है और आपके वालिद साहब? वो बिजनेस करते हैं, सेथ हरों का नाम तो आपने सुना होगा पूछना दोहर में बहुत कुछ चाहता है लेकिन बानो की खामोशी ने मुझे सब कुछ सेंजा दिया आप यकिन करें मैं शरीफ खांदान से तालुक रखता हूँ मैं आपकी शराफत के यकीन कर लेता हूँ लेकिन एक बात आप भी याद रखिएगा बानो करीब भाई की बहन से ही लेकिन मैं उसकी आखों में आसू नहीं देख सकता मैं भी उसे मेरे मतलब मैं बानो की बहुत इज़त करता हूँ और आपकी भी तो फिर हमारी इज़त का खया रखिएगा मेरे घर आपकी बज़ाया आपके बुज़गों को आना चाहिए था मैं आपका मतलब समझ गया खुदा आफिर अच्छा किया जो अनवर से मिला दिया बानो किसी और के मुँँ से सुनता तो बहुत दुख होता लेकिन बानो जहां तक आई हो उससे आगे नपड़ना अब ये मेरी जिम्मेदारी है तुम्हारा भारी तुम्हारी खुशी के लिए सब कुछ करेगा मिस्ट्री सलाम सलाम मिस्ट्री जी बार बार सलाम कर रहे हूँ ये लेक्षिन लडने का इरादा है परी बाद में हो इलेक्षिन क्या लडना है बस इक गुजारिश थी गारी तरह जल्दी देदी थी अच्छा दो रोज बाद लेजा जवाब में रहन किया है तो पूरी सजा माफ करती है आज शाम तक नहीं हो सकता अच्छा शाम को लिए अरे सिंदाबाद मिस्री इमान से शाम तक गारी देदे पूरे शहर के सहर कराऊंगा फिर वही बता मीजी मैं शाम तक यहीं बैठो मेरा मतलब बाग कोने में बैठ चाथ अपनी आँखों से देख वाह अरे शेरे फुर्वान जाओ छोटे मिस्री तुने गाड़ी क्या बनाई है अपनी तो जिंदगी बन गई क्या कहते हैं जिंदगी बन गई कभी न कभी तो बनेगी उस्ताद और फिर किसका मिस्री ऐसा हो उसकी जिंदगी बने ही बने हाँ हाँ ठीक कहते हो कीता रहे मेरे छोटे मिस्टि incorporate तो पूरे पाकिस्तान में नहीnd ये बड़े काम का लटा है उस्ताद आखिका काम एक दिन में किया है इसने हम किया कहते हैं और तू से क्या समझते हो हाहह उस्ताद मेरा यार सहारा मी लव्याद में बन रहा है मै इसे सहर कराकर अभी लाताओ बस इपके खिलाकर लसी पिलाकर अभी लाया जबरान नहीं अजीव लड़का है चल्ड नहीं दोता हूँ मैंने तेरे साथ कही नहीं जाना मुझे घर छोड़ गया हाँ इसी तरा गूठ होता है या फिर मैं दोलाओं दोता हूँ अभी गदी दागरी भी उतार मैं तरे लिपान लेता हूँ मैं तरे लिपान लेता हूँ कबसे बेकरार हूँ परार जाए कबसे बेकरार हूँ परार जाए तेर कि धर कनों को तेरा प्यार जाए कबसे बेकरार हूँ परार जाए परार जाए जिन्दगी की हर खुशी मुझे नसीब हो जिन्दगी की हर खुशी मुझे नसीब हो सास की तरह तुगर मेरे जीब हो तुझ पे मुझे को इतना इत्यार जाए देखी धर्कनों को तेरा प्यार जाए कब से बेपरार हूँ परार जाए जीब हो मुशकराए तुह नगर में खाफिकी तरहा मुश्कुरूए तू नजर में फौंच की तरह फिल अखे बजन में रोगुलाग की तरह मेरी जिन्दकी को वो बहार जाये दिल्की धरकनों को तेरा प्यार जाये कबसे बेकरार हूँ करार जाये हाँ मेरी आप मेरी एम हाँ मेरी उर्ख ल殺 लिया देखुद से चा रही है तुझका देखकर तेरी कि निगाहा में है जाने क्या असर तुझ में जो रचा है ऑख मर चाहिए दिल की धर सनों को तेरा राओर जाए अपसे बेशकर जार हूँ तराओर जाए अरे तुझ कहा चली इसके बाद तुझ बड़ा अच्छा डांक तुझ जाके देख उस प्रेडल का दान तुझ अच्छी कासे खुबसूरत है तो मैं क्या करूँ जाम अच्के जाल गई तुझे मुझसे प्यार जो है यह क्या प्यार प्यार लगा रखा है मुझे किसी से कुछ नहीं हूँ छूट बोल रहे है राणी नहीं राजा हूँ राजा राजा बड़ा शाओ के तुझे राजा बन देगा बेवगा तुझे नफरत हो जाएगी इस राजा से खुझे यह खुबसूरत चेहरा इसली दिया के इस पर मैल कुझे है के थपड़े लगे रहे है यह नाजुक हाथ कल फुर्जों पर हतोरा चलाने के लिए है इन हाथों में तो रंग बरंगी चूड़िया होने चाहिए थी इन कानों नों चमकते लहराते बुंदे और इस पेतुके लिबास की जगा रेश्मी फूलदार कपड़े होने चाहिए थी और सर पर इस चोकरों माले क्रोपी के बजाए डुपड़ता होना चाहिए हाथ राजा Rani को परेब दे रहा है Rani कब तक परेब खाती रहीथ मैं इतनी बुरी हूं तो क्यों मेरे भी से परे हो क्यों मुझे मिलने आते हूं अब मैं तो इसलिए आता था पर मैंने एस पहरूप में खावों की Rani को देखा था वो रानी जिसे तुने कभी देखने की कोशिश भी नहीं की वो रानी जिसके मुस्कुराहत में मेरी खुशिया छुपी थी लेकिन ये संग दिल राजा उसे मुस्कुराने की अजासत भी नहीं देता वो राणी जिसके दिल में मेरा प्यार चिंगारी की तरह सुलग रहा है और राजा किस दिद उसे बुझाने की खुश्च कर रही लेकिन याद रखना एक दिन ये चिंगारी भड़क उठेगी उस दिन ये छूट बोर का राजा मर जाएगा और सोई हुई राणी बेदार होगी वो राणी मुझे बहुत याद करेगी लेकिन उस वक्त शायद मैं चल तुझे खर चोड़ाँ तेरा बाबा परिशान होगा ते टेक्सी ड्रेवर ये लोगना किराया उप्पैस करानी के पैसे मैं तुम्हारा इसान नहीं लेना चाहते है ये ले अपनी जूटी मरमत के पैसे अपना गाड़ी खराब होगी ना मैं यहां आउगा दिल भी चाहेगा तो नहीं आउगा ए राजा बेटी अरशेर कराया राजा पीती अरे बोलता क्यों नहीं राजा कहा काई घूमाए मेरा राजा बेटी को तेक्सी ड्रेवर के बच्चे ने तो तंग नहीं किया मरे नाजा बेटे को, कि बता न है राजा? महा नाजयिक नहीं रापा, मैं लिटकी रा करी लडकी मैंने क순िक कोई तो लडका है बेटे? टमनी भी कि लोग मुझे राजय ज करके लोगा, रापा किय क्रे मुझे? क्या कहते हैं, वो तो तो अपनी मर्जी से बाप का बेटा बन जाता है, ने बनते बनते ठाग गई हो तांग आगई विस लिबास भाला ये बे कोई लिबास है लग्यों के कपड़ों कोई ऐसे होते हैं इन कपड़ों की जगह परेश में भूलदार कपड़े होने चाहिए थे और देखो नो मेरे हाद में खाली है, इनमें तर रंग बरंगे चूड़ी होने चाहिए थे और और मेरे कानों में जमकते लहराते बुंदे होने चाहिए थे तुम की कहती हो बेटी, लड़की को तो लड़कियों जैसे लेवास दरना चाहिए तो फिर अब तक ये लिबास में क्यों पहनती रही बापा? मैंने कब कहा था, क्या कहते हैं, अपनी मरीज से बेटा बनकर वर्क्षा में काम करती रही हो काम तो मैं अब भी करूँगी बापा, राजा बेटा बनकर नहीं, बेटी बनकर रानी बन गई हो, तो फिर काम भी रानी वाला ही करोगी मैं तुझे वर्क्षा में जाने दूँगा, क्या कहते हैं मैं तो आज तक तुझे लड़का ही समझता रहा और बेटे का बाप बनकर कुछ सोचा ही न था अब तो रानी बन गई है न, तुझे बाबा, रानी का बाप बनकर कुछ सोचे का मैं तो भूरी गया था, मैंने बहुत कुछ करना है ठेर सारा जहेद खरीदूँगा, अच्छे अच्छी चीज़े खरीदूँगा और पिर और पिर गया था, और पिर अच्छी चोटा मिस्टी का है आज क्या कहते हैं उसे स्कूल दाफल करवा दिया है स्कूल दाफल करा दिया है, इस सुर में क्या पढ़ेगा उसे ख्याली अब आया है चोकरे, उजरा साथ आपकी गाड़ी देखो, क्या प्राइए नहीं उस्टाज, अपनी गाड़ी की तविए तो छोटा मिश्री ही साथ यह वर्कशाफ है, क्या कहते हैं, इसे हकीम की दुकार नहीं माशाला, यह वीन बाद राथ तो बढ़िया कर्मकर दिखाई थी, अब क्या लेने आए अगर तो राख्या को दिखाई थी, तो तो राली रामी तो सुम्हें जनते भी लेए देखो मिया, आएंदा गरिये गाड़ी खराब हो जाना, तो क्या कहते हैं, इस वर्क शामेन लाना, समझें? बढ़िया दिखाई थी, देखो राख्या लार चामेन लाख्या क्या बाद मूँ के लड़का हुआ तो वारी नहीं मिली अ सवारी की बाद रही है जार मैंने का इतना लंबा सांस तो मजनु ने उस वक्त लिया था जब पहली बार लैला ने उसे हैलो कहा था ये तो लैला से पंचर लगवा के तो नहीं आ रहा या फिर सस्थी से तेल बदली करो आगया रहा या फिर हीर को एरपोर्ट चोड़ गया रहा बाद बंकर ये जिल्चड़ा बन और ये जो बिजारी है ना ये सिर्फ आशकों के हिस्से में होती है तुमें इश्क तो नहीं हो गया तुत नजूवी हो गया है फिलफाब वागा यार अपने को इसक हो गया इसका मतलब ये है कि दुनिया गोल है ऊपर से खॉल है मगर यार उसके बाप से कौन बात करें, काश अपना भी कोई बुजर्ग होता बुजर्ग होता तेरा बुजर्ग नहीं हूँ, मैं तेरे साथ चलूगा हाँ, ते, मुझे ये रिष्टा हर्गिस मर्जूद है डैडी उस लड़की में खरादी तो गरीब टैक्सी ड्रैवर की बहन है खरादी भी जानते और फिर जिद भी करते हो गरीब होना कोई जूर्म नहीं डैडी, उसके भाई ने दिन रात मेनत करके उसे पढ़ाया लिखाया और अरव वह इसाल बिये कर लेगी गरीब किसी मुलका बाच्शा भी बन जाए, तो उसकी जैनियत नहीं बतलती जैनियत को बनाने और बिगारने वाला सिर्फ मौशरा है दौलत मंग मेस पे जिनर सजाते हैं और गरीब जबीन पे बैठके खाना का लेते हैं लेकिन दोनों पेठ अनाजी से बरते हैं अन्वर, तुमने जवानी में पदम रखा है और मैं जवानी गुजार आया हूँ किसी खरीब के घर पैदा होते हैं जवानी जब भी गुजार लेते हैं अमीर घरों के अपने एकस्म रवाज होती इंसान के अपने बनाये हो रस्म रिवाज जिन्दा रहते हैं और इंसान खुद मर जाता है टेडी, हम ऐसी रस्म को किना जिन्दा गरें जो इंसानित के साथ साथ जिन्दा रहें अन्वर, मैं जानता हूँ मुझे बड़ी से बड़ी क्या सजा मिल सकती यह हमारत, यह दौलत आप अपने पास रखें मुझे इसकी जरूद में है अन्वर, अन्वर बेटे, मैं तुम्हारा खाने पर इंतिजार कर रहा हूँ अब? मैं खाना नहीं खाऊँगा खाने से क्या नाराज की है? मुझे भूग नहीं इनका घुसा भी तक नहीं गया आप की बात नहीं मानोंगी आप भी तु बेठे की बात नहीं मानते जिद मैं करू बेटे मान लिया के तु मेरे इकलाथी उलद हो कोई इस इकलाथी उलद की खुशियों का गला क्यूं गोट रहे हैं, डैली आपके पास किस चीज़ की कमी है आपकी दौलत मन बहुत जो कुछ भी लेकर आएगी इस घर की दौलत से ज़ादा तो नहोगा अगर आपका बेटे जिन्दन अराद तो अन्वाणी तुम मेरे ही सामने मेरे बेटे को बद्वा दे रहे हो अगर तुम बाप की मुपत को आजमा नहीं चाहते हो तो मैं हारत तुम चीज़े मुझे ये दिश्ता मन्जूर है डैदी अब तो अपने बाप से नाराज नहीं रहोगे ना बेटे नहीं डैदी आप खाना खावा देखा बहिया इतने मज़े का सालें मनाया है आप ठीक है खाली ठीक है इतना तो मज़ेदार है तेरी खुशी के लिए कह देता हूँ अन्ना और जब कल तुमने खाना पकायागा ना नमक खाना मिर्च चल अबना तुम खाना पकायागी ना मैं तो खाना क्या होटर से आएगा ऐसा बवर्ची दलाश किया है कि बस पुछू लाएगा बवर्ची? हाँ और वो बस्तन भी मांज़ेगा घर की देखबाल भी करेगा कपड़े भी दोएगा और तो और गाड़ी खराब हो जाएदा उसे भी ठीक कर देगा उसे मनाने के लिए मुझे सर पिस सहरा बानना होगा हजब तौफी पराती जमा करने होंगे और बैंड बैंड बजा के उसके घर जाना पड़ेगा हाँ भी या मैं समझ गई था भी हाँ तो तो तुम उसे गारी ठीक कराओगे तौफी तौफी जाहांगीर का मकवा यही है यहां सर्माईए बेटे मेरे खाल में तुमने हमें पहचाना नहीं राट नहीं आया कैसे याद आएगा बेटे तुम इतने से थे जब हमारी गोज में खेला करते थे दुनिया बदल गई तुम बदल गए तो क्या हुगा दुनिया दुनिया ही किये जाएंगे कुछ याद भी जिलाई दुनिया गोल है भीलकुल तेरी तरह है तुम दोनों बहन भाई मेरी बुज़र्गी के काइन हो गया तो जाहरे कर रानी का बाद भी मान देख चलो तुम नप्जंदी से यार हो जो मैं मिठाई ले गया तुम अभी बच्चे हैं रानी के बाद से हम रिष्टा मांगने जा रहे हैं कुछती लगने नहीं जा रहे हैं दुलन के घार आने तक सुसरान वालों की खुब खितमत करो जूट बोलो ताबेदारी करो और हैसियत बरहाद चड़ा कर ब्यान करो इतनी जूटी रेपूटेशन काइम करोगे उतनी जल्दी काम होगा शूट नहीं बोलेंगे यार यार अमा हम तुमारे यार हैं गुज़ प्रिया अन्वर के डैडी सेज साब आईए आईए सेज साब घर आपके काविल तु नहीं लेकिन भई हमें अपने बेटी की पसंद तुमारे दर्वाजी तक लेकर आईए जी सेज साब और हमें अपने बेटे पर रहते मार सेज साब मैं सोचता हूँ अगर तुमें सोचने की क्या जरूरत है तुम्हें तो खुश होना चाहिए सोच समझ का तैसला तो हमने किया है सेज साब बानो एक टैक्सी ड्राइवर की बेहन अन्वर ने हमें बता दिया था अगल खरीब भाई बहन को दौाओं की सिवा कुछ न देसका तो अपनी ऐसियत देखकर करना हमारी कोई शर्ट नहीं है अल्ला का दिया सब कुछ है हां का अब बरात कब लाओं दो मा की मौलत दी दीजिए सभी काम मुझे अकेले कोई करने ठीट है तुम सैयारी करो और हमारी तरब से दौलन के यंगूटी पैना देना शेश साहब मैंने बानो को बड़ी लाड़ प्यार से पाइदा है अरे बानो को मुलासमा समझकर नहीं दिलन बनाकर रखे शुक्रिया मुझे इससे ज्यादा कुछ नहीं जाएए अरे हाँ अगर मुनासिक सुझे तो शादी के बंदुबस्त इसी अच्छी होटल में कर दी नहीं सेश साहब जैसा भी है यही बानो का घर है वाराज यहीं आई कर अच्छा जैसे तुम्हारी मर्जी तो फिर ऐसी मुरत में हम सिर्फ चंद दोस्तों को पने साहथ ला सेगे खुशी की बात है लो फिर मूँ तो बीचा दो यह मठाई हलवाई ने बनाई शादी के लिए तो आयो ना सही आनो किसे ही सर अच्छा झाह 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 कर दो जो क्यों जाग रहे हैं? तुम समझते हो के मैं जानती नहीं है मैं के इस जुनों से देख रहे हैं रात खुतम होने को आती है और तुम गर में कदम रखती हो वाईब आदमी की सबसे बड़ी दौलत उसका वगत है बादो कितना काम करूंगा अतना ही पैसा जबा होगा मुझे पैसा नहीं चाहिए भी है तुम्हारी जिंदगी के बदले कोई खुशी नहीं चाहिए मेरी जिंदगी के बदले अगर तेरी खुशी मिल जाए बादो तो मैं समझू मैं जिंदगी काम आगी मैं तुम्हे रातों काम नहीं करने तुम्हीं, सारा दिन थोड़ा होता है मैं जितना कुछ भी कर रहा हूं मालू मुझे तो कम ही मालू होता है तुझे क्या मालू मेरे दिल में क्या क्या हर्मान मैं गरीब सही लेकिन मेरे बहुत खरीब नहीं बाते हैं एकन पहुच करूमा, एकना कोच झाल पाल एारा हा! गूझा को. पॉइंट नमबर जारे पर गारी अभी तक नहीं पॉंक सकी इसलिए कि गुलफान की गारी फ्रेस हो गई है तूसरी टेक्सी का फॉर्ण बनो बस करो काम नहीं रुकना चाहिए अन्रो खरियत नहीं गुलफान खरियत कैसे नहीं रहती मैं को खरियत से जरता हूँ फॉलिस मुकाबला हुआ आमना कामना हुआ आँखों से आँखी मेरी ख्यालाग का तबादला हुआ फॉलिस ने राइफले निकाल ली और मैंने कृस्तोर निकाल ली फॉलिस ने एक ठेले में हाथ डाल कर दस्ती बंब निकाला और चांते मैंने क्या निकाला क्या फॉरन अपनी कारी से चापी निकाला फिर पस फिर चापी निकाल कारी बहीं पे छोड़ जो मैं भागा हूँ शीदा यहां के दम दिया मैंने भी यही सुना था ये तो आपने किसी मुझरे में सुना हो पर मत जैसे कहता हूं ऐसा ही करो जाओ फ़र उन दुसी टेक्सिक अंदाम करो अपकी फूपी ने लारियों कर दे पर जाना, इतुए पर फाविशा करो फोड़ फूपी का इस टेक्सिक अंदाम करो फोड़ जचिक हेल्डू जगुच तो यही तो यह दुनिया गोल है प्यारे इतना माल जमा कीया है कुछ नही यार बड़े हाथ पैर मारे अब तक सिर्फ पांच सो रुपर जमा हुए बज़र्ग कहते हैं प्यारे दौलत के पीछे भागो तो ये आगे आगे भागती अगर इस से महबबत करो तो ये नफरत करती है और अगर नफरत करो तो ये महबबत से गले आ लगती है ना कोई तुझे समझाए ना तेरी बातों को दो आओ मेरे से तो को समझो और मेरे बातों को कहां से ले अपने सेट को एक माँ के लिए टेक्सी की जुरूरत है जितना दीचा एड़वांस ले लेने ते टेक्सी का क्या करेगा अब बई तुम्हें आम खाने से गरज है या पेड़ गिनने से मैं कहता हूँ दुनिया गोल है प्यारे सौरी प्राब्लम हल हो जाएगी देख ले ने बुल साम तो रोज ही देखता हूँ आज तू भी मेरा कमाल देगा जल आज जल जल हमें तुम्हारी गाड़ी एक महिनी के लिए चाहिए काम क्या करना होगा जो टेक्सी डैवर किया करते हैं ड्यूटी कितनी देनी होगी 24 ग्रेंट पे खाजर किसी वक्त भी काम पर बेजा जा सकता है जैस करो पार्टनर ड्यूटी 24 ग्रेंटे की एक काम कभी कभी होता है वह एंसी नोपी नहीं करोना है टेक्सी डैवर को मालूम होना चाहिए वो कहां जा रहा है क्यों जा रहा है कहां जाना है ये हम तुम्हें बताएंगे क्यों जाना है ये सवाल टेक्सी डैवर नहीं किया करता पाच हजार हाँ, हाँ, एक मा की तल्खार ? एक मा की तल्खार ? हाँ, ज़बान और कान बंद रुखोगे तो तरक्की भी मिलेगी च्ए सोच ले लेको, जल्दी फैसला कोड़े किस करदो पैरे ? दो दो रुपए करके जमा करोगे तो पांच हजार पांच शालों में जमा होंगे, बेहन को जब तक घर में बिठाई रखोगे तुम हरी गवरी के काखजाद हमारे पास बतार जमाने जरेंगे मेरा नाम शेला है, तुम्हरा नाम में जानती है, आज सिर तुम हमारे साथी हो मैं बारा आपका साथी कैसे हो सकता हूं में जानता, टैक्सी ट्राइरोड ना तैया, देगा पहचान लिया ना वो तो मेरे कादमों की आहट पहचान लिया ये तो फिर हाथ चुलिए आज बहुत खुश हो, क्या बात है ये बात है इतने लोट सवाल करको जोट कहा से आते है अनफ़र है ये पस्धूरी करने से थितसे, अनफ़र कार्णद नא रिया तुजे क्यान लोट कहा से आते हैं अगर पसंद आजाए न तो राजा की बाजी में उसी एक जोगर की कमी है बन बाजी फोरग क्रिक लियर कर देंगे आप वो रांगी का हाँ मेरे भाई है मैंने उनसे कुछ काम है बहिया बहिया की गाड़ी चाहिए सारे दिन का ठकाव आया है अब मैं उसे नहीं जाने गूंगी यह उनका पुर्जा बहिया का पुर्जा नहीं मेरे मतलब है गाड़ी का हमारी वर्चाव में भूलाया था वहाँ गाड़ी च्छिक कराने आता है न कमाल है बहिया आज सारे दिन तुम्हारी गाड़ी बगार इस पुर्जा के ही चलती रही इनसे कह दो बानो कि यह पुर्जा मेरी गाड़ी का नहीं इसे पूछो कि मैं संजे थी कि यह पुर्जान की गाड़ी का है वर्ना मुझे क्या जरूरत यहाने की मैं जा दिया थेरो भईया यह पुर्जा तुम्हारा ना थेही लेकिन यह विचारों में इस तरी पैदल घर जाएगा छोड़ाओ ना मैं चली जाओगी कैसे ठिली जाओगी चाहिए तुम्हे छोने जाएगे जाओ ना भीया उठो चलो पड़ी के बोलेगी तो बोलू इस पदर जी थे अब पे नहीं बोलता मुझ तो ख्यार करो बिचारी चलका तुम्हारे काराई देखो तो सही इस इजमा भी ख्याल नहीं कि मैं कितने मश्किल से इसके बाद आई बात करने कुछी भी चाहता है लेकिन क्या कौन कैसे कौन खायता अब तो चुपे नहीं बाद आजाता अब तो पहले बात करने माला काफे नहीं बता नहीं क्या समस्तर है अब यह बात करेगा भी तो नहीं बोलूने हो बाद भी तो चाहता है कि अघसा अब तो पहले नहीं बाद रड़ यहा decía क् चूंट जॉँ जॉँ खाइब कि DAY उुपू chyba क् चू क कैसे अधो क क चू कि ऐते winning य हुआ कर दो दो झाल झाल दिल की धड़कन मधं मधं नजरे मिले और छुक जार के रंगी समागे मौसम काश यही पर भुख जाए दिल की धड़कन मधं मधं नजरे मिले और छुक जार ये रंगी समागे मौसम काश यही पर भुख जाए दिल की धड़कन मधं मधं तनहाई के शोगलबों पर कितना हसी अफसाना है तूफा है जजबा के दिल में मौसम ही दिवाना है दिखरी दिखरी तेरी जुल्फे प्यार का मतलब समधाए ये रंगी समागे मौसम काश ही पर भुख जाए दिल की धड़कन मधं मधं दिल की देखरी तूने मुझे पे ये वैसान किया एक दिल था तास हमारे वो तुम पर पुर बांगिया मरना जीना साथ तुहारे आज ये वादा दोरारे ये रंगी में समा ये मौझा काशे पर रुक जाए दिल के थड़कन मतं मतं नज़रे मिले हो छुक जाए जो ये रंगी में समा ये मौझा काशे पर रुक जाए दिल के थड़कन मतं मतं कि दो ये वादास कि दो ये पर रुक जाए ये रंगी मिले हो जाए कर दो कर दो बदाश बदाश आँखों के सामने आगया हूँ तुझे बाबा भी याद आगया है जितनी देर तु घर से बार रही मुझे वो बाबा क्यों नहीं याद आया जिसकी तु इज़त है और जो तेरी इज़त का रखवाल है मुझे तेरी सब कहल बत्तर लागी है तो फिर बता तु सावारा छोकरे साथ कहो और क्यों गई थी आप गलत समझे तुम चुप रहा हो मुझे पहले ही दिन तुम्हारी नगर अच्छी नहीं लगी अब पुछी हवाद में तुमसे पूछूँ तो डरता हूँ लोग सोने लेगे और अगर खामोश रहूँ तो कल यही बात लोगों के तबान पर होगी मैं कहता हूँ चले जाओ यहाँ ते आएंदा इधर का खुटिया तो मैं तुम्हारी रताएंगे दो तुम्हा मैं कहता हूँ आप अच्छी बाहर चले जाओ तरज़े बापा बापा यह उसी कोई बात नहीं जी बापा लोग तो अंदेखी बात बना लेते हैं, तुझे तो क्या कहते हैं, राज के अंधिरे में इस छोकरे के साथ ना जाने किस-किस ने देखा होगा आज मुझे अपना राजा बेटा बहुत याद आ रहा है यकीन गुरू बापर में मुझे राजा पर यकीन था बेटा समझकर बरुसा करता रहा हूँ, मुझे भूल भी है मुझे दोस्रोज समझ लेना चाहिए था जिस तन राजा राने बन गई थी बेटे ने बाप के आइसमाद को कभी दोखा नहीं दिया था राजा ने बेटी बनकर भूल किया या मैं बेटी को बेटा समझकर गलती करता रहा हूँ बापा, तेजी कसम है, मैंने कोई गलती नहीं की कोई गलती नहीं की तेरे जिसी लड़की अपनी गलती छुपाने के लिए ऐसी कसमे खाकर माबाप को दिला से देती रहती बापा, जो चाहिए सजा दो लेकिन गुदा के लिए इल्दाव नदाओ जवान उलाद को सजा देना भी एक इल्दाव है इज़त से जी और इज़त से मिरूख अगर बेज़ती से जिन्दा रहना चाहती हो तो बाहर जाने का दर्वाजा मैंने खुला रखा है जाहो तो ये घर छोड़कर हमेशा के लिए इस लड़के के साथ जा सकती है फिर बाबा से मिलने कभी ना आना अगर इज़त से जिन्दा रहना चाहती हो तो घर का दर्वाजा भी खुला है फिर बाबा की देटी इस लड़के से कभी नहीं मिलेगा फिर बाबा की देटी नहीं मिलेगा कर números झाहाओं 순간 कि झाहाओा है कि यगब घ्योकर शेओ कि खाहाओ, हम जी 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 खाहाओ कि झाहाओ, जी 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 कि ऑाहाओ, ऑाह् चस्की ठी जी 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 को शाल ! मिया? किया हूँ ? मैं इम्तहन से पास होगी, और सकति है इमान से आला तेरे शुक और अआ हुग curriculum काकिल पास होगी तुमारे इम्तहन? तुम्हीं क्यों देना है ? वही जows जो हर भाई किदे ज़ान बहन के देता है वानो मने तरे जहीं में किसी चिस्की का से जहीं हुई देवर आजा बनाया है बानो, क्या सोच वही है भाया तुमने मेरे लिए कितना कुछ किया है देन रात में नसकी है और मैं मैं तुम चड़कर दूसरे कर चली जाओंगी तुम इस करने अदास तो नहीं दोगी मेरा हर गम और हर खुश तो तेरे दम से है भानो तो यहां रहे या सुसराल में तू हुष रहेगी तो तेरा भाया खुश रहेगा और तू उदास होगे तो मैं भी उदास हो Dag तू चाहते है ने के तेरा भाया खुश रहे तो फिर तू हस्ती रहना, बालो हस्ती रहना मेरी प्यारी बहना, हर दम हस्ती रहना जहां कहीं भी तू जाए, हम तेरे पासन आए मेरी प्यारी बहना, हर दम हस्ती रहना जहां कहें भी तू जाए हम तेरे पास ने आए मेरी प्यार बहना ये दुनिया के रित है पगले क्यों मैं न छलकाते है ये दुनिया के रित है पगले क्यों मैं न छलकाते है बहन वो दालत है जो हमेशा गैरों के घर जाते है भाई बहन का प्यार दिलों से कभी न मितने पाए मेरी प्यार बहना दोर मेरे जिल से प्यार न तेरा सम्भोगा दोर भी रहकर मेरे दिल से प्यार न तेरा गम होगा जब तक मैं जिन्दा हूँ तेरा हर गम मेरा गम होगा मेरी तना है के तुझ को उमर मेरी लग जाए मेरी प्यार बहना हर पल तूँ खुशियों में खेले महके सदा दिन रात तेरे हर पल तूँ खुशियों में खेले महके सदा दिन रात तेरे खुशियों मेरी दूआ है साथ तेरे चुन लो तेरी राक काते तू तूँ दुख अपनाए मेरी प्यारे बहना हर दम हस्ती रहना जहों कहीं भी तू जाए गम तेरे फासन आए मेरी प्यारे बहना अनवर बहनों मेरी बड़ी लाड़ी बहन है मैंने इससे इतनी महपत किये जिपनी लोग सिंदगी से करते हैं अगर ये कभी शिकायत का मौका थे तो इसे कुछ न कहना मुझे आकर कहना मैं नहीं, अब ये आपकी अमानत है बादो, इन्हें कभी शिकायत का मौका न देना खमेले या सुख, तेरी जिंदगी अब वही मसर होगी, वही तेरा गारे ये खर जो कभी तेरा आपमा था, अब सिर्फ तेरे भाई का गारे बहना बानु बानु उन्हें बानु बानो बानो ना जानता हूं तुझे अपने भाईया से बिछड़ने का बहुत दुख है लेकिन मिला आपकी खुशी में विदाय का दुख भी होता है मैं बादा करता हूं मैं तुम्हें हमेशे खुश रखूँगा और तुमसे भी ज्यादा तुम्हारे भाईया को जाओंगा तुम्हें तुम्हें करता हूं तुम्हें करता हूं तुम्हें तुम्हें बादा करता हूं दिन राच तकसी जलाता हूं अब तकसी किसने भी अदा कर रहा हूं अगले बाद दाइधी अपनी हो जाएगी एक चोटा सा घर है यो मेरा अपना है तुम्हें बेहन के सब कोई है अल्ला का शुक्र है विश्यदे नो बड़े अच्छी जगा असी शादी काई है और अब और अब और अब क्या करता है ठीक है ना बाबा इस बिचारे नो दीन जात लेने तरके अपनी बहन को बढ़ाया तिखाया और पिर तुम क्यों बोचने था और अब अब मेरे साथ कोई बोचने को मेरा कोई बज़र्द मेरी है मैं चाहता हूँ कि आप मेरे बज़र्द पर लियाएगा अथ और मुझे जाएगी ने इसाथा क्या करते हैं हम अपने दोचन में ऐसे मशुरा करेंगे तुम जाओ कराना कराना मैं चुशी कर देदे कुशी कर देदे आज के हम मिल गिया है तुम्हें? बहुत कुछ साथ आज अपना काम साथन हो गया नहीं अब आपसे मुलाकाथ शायद उसे है हमारा साथ जोगे कहा जाओ के? कहीं चले जाएं है मैंजा जहाएं है आज जोगे किसी नहीं होगे कहाँ के तुम हम सब लग तुम्हारा ही इकजार कर रहा है जंदे चलब वहाँ से काम बता ले मैं नहीं जाओगो अपनी लागरिया इसका मैं तुम्हें गाड़ी के ताविजार चाविए जाएं मैं जाना चाहता है तो चाविएं हमारा वाले तुम्हें आज से मेरी गाड़ी कहीं नहीं जाएं यहां के तुम्हें हमें चाविजाएं आदून तो खील नहीं तुम्हें तुम्हें घजान हो जबता है जहांगीर इस निकाफे में तिल्फारी गाड़ी के काफ़ात भी है और चंद सब्बीरें भी है एक लिजब द्रिफ लो जोड़ी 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 है तो में छोड़कर जा रहेंगीर लेकिन तुमारी जोड़ी जोड़ी नहीं हुई तो में जा सकते हैं मैं जा हूँ तुहारी भायन की नहीं नहीं शादी हुई है इनके असका भाई जोड़ है, पमदलब है, भर्भाश है और विन का मुझरेंगी शायद वो बेचारी निए जब वो जाट जाएगी तो उसके दिल पर क्या वुज़ रही है इसकी नज़ों में तुम्हारी क्या जपे हैं? आयगो तुम्हे अपना भाई कहना है और फिजब उसके सुषाल बालों को सारी दुनियों को एलिपोगा जहांगी मुझरिम है तुम्हारी प्रूज़ जाए तुम्ही ने उसका जबचाए जादो तुम्हें ऩा जाए तुम्हें जुनादान तुम्हें यह कैसे सोच लिया कि तुम्हे असानी से हमारा साथ छोड़ सकते प्रफ्षले एक महिने में किय हुए तमाम जुर्ब जिंदकी बख तुम्हारे साथ रहेंगे और तुम हमारे साथ से होगी मैंने कहा थाने को तुम हमारा साथ नहीं छोड़े यहाना जितना असान है जाना उतना ही मुश्किल है मजबूरी इस जाल में दासर होने के गई दर्बा से तुम हमे का को जान नहीं जाने का नहीं अए दो मुझी भी एक मजबूरी यहां तदी आई आज में पूचते होगे कि मैं इस जार में कैसे बसी तुम्हारे इसा मुझी भी एक मत बुरी यहां तदियाई और पर जब मेरी सुष्ट बुरी हो गई तो समाने को मेरी सुष्ट नहीं रही मैं आज भरी मैफल में लाट आज कर लोगा दिल पहलाती हो और चुप चुप कर रूती हो जादी तुम जाओ तो इस जार से बढ़ा रहो सकते हो लेकिन बढ़ा नहीं किया आज शेंशा चांगीजा इन सफ़ेद वालों से क्या रिश्टा अरे भाई मैं उस छोकरी की बात कर रहा हूँ जो असनी वरक्षाब में आता है वो जो टेक्सी चलाता है भूल गया होता है हाँ हाँ अक्सर जिसकी टेक्सी खराब हो जाती है तुम्हें कैसा लगता है जार है तो खुब्सूरत और महिंती भी बड़ा है अगर बात पक्की हो जाती है तो बिसमिल्ला जरकर रिष्टा कर दो लड़का तो चाहता है लड़न्ग मिया मगर मैं अभी फैसला नहीं कर पाया बस आने वाला ही होगा जर तुम भी देख भालो अब रक्षाब में चलकर उतका इंतजार करें चलो चाहमिल्ला तेज हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों चुननी धलके चूडी खनके उड़त फिलों में चली बनके जाने क्यों देजु हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों हर आहत पे मुड़के देखू जाने वो कब आए कितने प्योर से देखेगा बोर ये सो जोला जाए अंग अंग थिर के आज बदन का जाने क्यों तेज हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों तेज हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों नहीं उमंगे मचल रही है प्यार का मौसम आया सुलते बिखरे मस्त हवाने हर आज मुझे तड़ पाया रंग ही बदला जंचल मन का जाने क्यों तेज हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों दरती हो मैं आने बाला वादा भूल न जाए जार के बदले मिने चुझाई है ऐसा दिन न आए सह्मा सह्मा शोह मिलन का सह्मा सह्मा जाने क्यों सेज हुई है दिल की धड़कन जाने क्यों तेज हुई है तिल की धड़तन जाने चुछ अपनी जिन्दगी को तो जबन के अंधेरों में खोचुका है इस मासूम की जिन्दगी बरबाद करने का तुझे क्या हक है क्या हुई हुई है चोट कहरी लगी है कहते हैं चेहरा दिल का एंगना होता है और आखें दिल की चुपले खाती है घड़े क्यों आप बैठो तुमारा यहां एक नहीं दो दोस्त है एक नहीं और एक यह इसे मूँ न फिरो यह वो दोस्त है जो लोग के दिये हुए दोख अपने अंदर चुपा लेता है और अपने अंदर चुपा हुआ सारा सुरूर अपने दोस्त को दे देता है यह वो दोस्त नहीं जो किसी का बुरा वक देखकर साथ छोड़ते है इसके पास 저 कुछ होता है यह अपने दोस्त पर लुटा देता है यह दुखी लोग का बड़ा ही गहरा दोस्त है तुम्हे इसकी जुरूरत है तुम्हें मेरी भी जुरूरत है इस परे जहान में हम दोनों के अलावा तुम्हारा कोई दोस नहीं जाओ अपने यासो और फूल जाओ गुद्रेवे दिनों को ऐसे लोग पलत कर नहीं आया है तुम्हारे पास début की के बाप की जिल यह doubts नहीं है अनडाने लोग रिष्टे की बात करते हैं तो बात जिंदार्यक्या हो खुज मर जाते बाबा ने लोग रिष्टे की बात करते हैं तो बात जिंदा रहती है और खुद मर जाते हैं बाबा ने जमाना देती है हमारा गुमने वाले ऐसे लफंगे छोकरे यही कुछ करते हैं उसके ना नहीं बजा कुछ मजबूच भी तो हो से लिए अकर भूमाच पूटा तो सनपने बच्पूरी मुच्छ करते हैं तो मुच्छ भूच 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 जहां के रहे हैं यह एक बार तो में बढ़न की सरूब तो इस बज़ा से तुम बाबा को मिलनी भी है जो उसे दिला है यह तो मेहाँा छूच में बच्श करते हैं एक बच्छ whisk अगर देखूंगे ये कैसा नचा है, इसे पी कर तुम मुझे बूर से, अगर ये प्यार के नशे से जारती है तो मैं हज़र हो प्योंगी जानी ये बुरी चीज है, ये बुरी चीज है तो तेरे से अच्छे आदमी में मूझ क्यों लगाया मैं का बच्छा था, मुझे तो तुम अच्छे बलकर मिले थे, तुम नादान थी जो मेरे उस से रूप से ठोक अखा गई ये है मेरा असली रूप, जहानीर शराबी है, चोर है, बदमाश है, ठोक अबाज है तुम जो कुछ भी हो, मुझे बताओ, मैंने तुम आया क्या भीगा रहा है, मुझे किस जुम की सजा मिलती रही है कुछ सजाएं, जो उनकी ये बगार ही मिल जाती है ऐसा कभी नहीं हुआ, ऐसा अक्सर हुआ, अक्सर ही हुआ जो तुम ने आज अपनी आँखों से लेगी, वहना तुम्हारा दिन, चन दिन और फरेद खाते है जहारीर को अच्छी तरह से जान लेने के बात भी यहां ख़ईए, जा, जाओ तुम जहांगीर से शराबे दो गए, लेकिन मुझे बताओ महरानी से क्या बंचाओ जदबात के गातिर को तो खुदा भी माफ नहीं करता मुझे आज मालू हुआ, कि लोगों की सूरत और सीरत में कितना फ़र्ग है मासून सूरत, लेकिन सीने में दिल नहीं अंगर है अंगारा मेरा मन, मेरा मन अंगारा अंगारा मेरा मन, मेरा मन अंगारा कोई न मुझे से रीत बढ़ाए मैं सुपहा का तारा, अंगारा मेरा मन दर्द से मैंने रिष्टा जोडा, खुशियों को ठुकराया खुशियों को ठुकराया खुद अपनी राहों में ऐ दिल मैंने जाल बिछाया हर सु मेरी राहों में अब फैला है अन्धियारा अंगारा मेरा मन सुख के बदले मैंने पाई आहों के नजराने सुख के बदले मैंने पाई आहों के नजराने इस दुनिया में कम ही मिलेंगे मुझी जैसे धीवाने गम के हाथों बेच दिया है मैंने जीवन सारा अंगारा मेरा मन मैंने अपने अल्मानों में खुद ही आग लगाई मैंने अपने अल्मानों में खुद ही आग लगाई लोग हसे तो हस ले मुझे पर मैं तो हूँ सोदाई कहती है तो कहले मुझे को ये दुनिया आवारा अंगारा मेरा मन मेरा मन अंगारा कोई ना मुझे से रीत बढ़ाए कोई ना मुझे से रीत बढ़ाए मैं सुबहा का तारा अंगारा मेरा मन अफदुल जो कल तक हमारा साथी था आज हमसे घबदारी कर रहा है वो हमें प्लेकमेल करना चाहता है उसके पास हमारे सुटूत और ऐसे तहली सुबूत मौजूद है जो हम सब के जिए खतरनाग साहित हो सकते हैं खत्म कर दो खत्म कर दो तमाम सुबूत और अब्दिन को भी मैं तुम्हारे पीछे आ रहा हूँ तुम्हारे सेख कभी मेरे पास अब अगर वाकिलब बॉस बनना क्याता है तो उसे किस्की मत अदा करें जो जाकर कैसे अपने बॉस हम तुम्हें जान से भी मार सकते हैं काफ़ात हमारे हमारे कारदो तुम मिझे कैसे मार सकते हो मैं मर गय तो काफ़ात किसे लोगे उन खुतुत में तो तुम्हारी औ तुम्हारे सेट के जारे जिराइन के कहाने लिखी है अगल मलादमी है वो पनी जिन्दगी के बदले सवदर कर सकता है यह यो नहीं मालेगा इसे पास के पास ले चलो बताते हो यह नहीं, नहीं बताउंगा आज से कासा का नाम आने तो गतल कर दो चाचा आज से करो बताथ वख ए बति gूक यह ज़!! झाचा हुझ हुझ तूट! थाँ रूगुगne! हाा explorerator!! तूआ 돼? जहांगीर? जहांगीर तुम यहां कैसे? इन्हीं लगों के साथ आयर परशाथ तुम इस गुर्मे कैसे शामिल होगे? बस हो गया, लेकिन अब तक किसी इंसान की जिन्दगी से नहीं खेला अच्छा क्या बेटे, एक मैं हूँ जिसे अपने भाई की जादाद पर कब्दा बेटे, उसके अवलाद के साथ जान दिके, आज इसी भाई की बेटे ने, मेरी जान बचा लिए चाचा जामेर बेटे जाके, उस तस्वीर के पीछे कुछ काउजा कैस, जो इस गरो के तमाम रास्त तुमे बता देंगे, तुम, तुम से ठारून से, मेरा अदला सरूर लेना से ठारून चाचा से ठारून यह पूर्ती नहीं चलेगी अगर मैं छुपता ना तो मेरा हैश्र भी वही होता जो अब्दुल का हुआ किस से अब्दुल की बात का रहा है जिसने तुहारी गोली खाकर मेरे हाथों में दम तोड़ा मैं किसी अब्दुल को नहीं जानता लेकिन अब्दुल तुम्हे अच्छी तरह जानता थ। जहागीर तुम मुझे पर पत्ल का इसाम लगा रहे हो। एक पत्ल का नहीं है। तुम्हारी तुस्जिंदे की जराइम से भरी पड़ी है। और अब तुम्हें एक एक जर्म का हिसाब देना होगा। मैंने कोई जर्म नहीं किया। इतने नादान ना बनो सेट। मेरी तरफ देखो। यह है वो काफ़ाद जिन में तुम्हारे खुतूद भी है। और तुम्हारे गुनाओं की कहानी भी दर्च। जहां गीर। यह काफ़ाद मुझे अब्दुल ने दिये। जानी गए हो तो आफसादा करें। मुझे भी जिन्दा रहने दो और खुद भी जिन्दा रहाद। जिन्दगी की मुझे कोई परवाद की। आइस्ता बात करो। तुम इस अफसेट हरून के घर में नहीं हो। अपनी बेहन के घर में खड़े हो। जितनी उची आवास से बात करो कि उतनी उसकी जिन्दग के खत्र में फड़ जाएगी। सेट। बानो अनवर के साथ एक पार्टी में गई है। उस पार्टी का इंतिजाम भी मेरे आदमें ने किया। यकीन करो अगर तुमने मुझे पुलिस के हावाले किया। तो मेरे साथ भी बानो को गोली मार दीगे। बहुत बड़ी खीमट लगाई है सेट। पहन की जिन्दगी से ज्यादा महंगी नहीं है। अगर तुम चाहते हो कि बानो का घर उचर जाए। वो दर्दर की ठोक्रे खाती प्रे ले। और इसे पूछने वाले कोई नहीं हो। तो मैं खुद पुलिस के सामने पेश हुआ जाता हूँ। सेट। जरा सी देर भी हालात बगार सकते हैं। बारन फैसला करो। और ये काहजात मेरे हावाले कर दो। नहीं, ये काहजात मेरे पास रहेंगे। और इस बात की समानत होंगे कि तुम बारनों को कभी कोई दुख नहीं होगे। मैं वादा करता हूँ। तो फिर ये काहजात, मेरे इलावा कोई नहीं देखेगा। अगर तुम्हारी जबान पर कभी मेरा नाम आया, तो तो अपना वादा तो उटीत। इंगर्ड़ साफ सर्कार्ड़ ये नहीं हो और इंगर्मजubenदया ऑ्ट तकार्ड़ टुम्हार्ड़ तुम्हार्ड़ तुम्हार्ड़ अपना वादा झाल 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 कर दो बता घरे और शरे बार को ब कर दो मेंगारा कि वो जो हरा चर बार कर दो जाया जाता है झाल झाल कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, बस मेरी गात सुदिश, विकार साथ मेरी हमाने, मेरे समाल करके लिए सेक्षर, अकड़े लगाओ अपने आखों से उसके तस्थीर ही देख लिया, उसका जर्म भी पड़ी जहांगी, जहांगी, किसी के जान नहीं ले सकता पाप अरे ज़िए परेज दे सकता है, मुझसे जूट बोल सकता है, वो सब कुछ कर सकता है यह तो खुदा कर शुकर लगा है, मुझसे तो वो पहले दिन ही मश्कूग लगाता मेरे दिल नहीं मालता तेरे दिल का क्या है, वो जो की सोचती है, उसे अब भूल जा जा कहते हैं, अगर वो मतकार नहोता तो हमसे दुखा क्यों करता अगर वो बेख़ूर होता, तो आपने जुरम का इकराज करता नहीं, नहीं, तुम कातिल नहीं हो सकते भईया, तुम कातिल नहीं हो सकते पातिल भी, तेरे भईया ही जैसे इंसान होते हैं, बालू और फे इस दुनिया में तो इंसान ही इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन तुम अपने जुरूम के अपरार क्यों करते हो हम तुम्हारे जिन्दगी बचाने के लिए अच्छे से अच्छा वाकिल करें मैंने जो कुछ बचाना था बचा लिया हर जिसे पत्ल करना थक करती है अकील की जरूरत तो बेगुणा होगोती है लेकिन मेरा भाई पिछे की जिन्दगी से नहीं केल सकता कभी पिए जिन्दगी के लिए माँद से भी खेलना पढ़ता है तुम्हारी सूरत बदाती है तुम मुजों नहीं सूरत बनाने वाले ने इस सूरत पर क्या चीज़ बनाई मैंने ऐसी ऐसी सूरतें देखी हैं अनवर जिन पर शवकत थी नूर बरसता था लेकिन उनके पीछे चुपा हुआ हुआ शैतान इनसान की मजबूरियां खरीदता था, खुशियां बेशता था, जल्पाहत का सौधा करता था और फिर भी उसका जी न मरता, तो इनसान की जिन्दगी खरीद लीता था कान है अनवर जिसने सिंदगी में कभी न कभी किसी न किसी सूरत से धोका नखाया हुआ लेकिन बेहन की आखे धोका नहीं खा सकती, तेरे पास बेहन का दिल है ना तो फिर इस बेहन के लिए जुट बोल दो ना भीया, मैं तुम्हें सिंदा देखना चाती हूँ, तो तुम ऐसा नहीं करूगे जो कुछ कर रहा हूं बानौ, शायद सिंदा रहकर भी न कर सकूँ मुलाटाग कावाफ खत्म हो चुका है जुट बोल दो भीया, मेरी खास, कतल किया भी है तो कहदो के तुम गातिल नहीं हो भीया, कहदो के तुम गातिल नहीं हो अंबर, चलो बानौ कि मैं जो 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 बॉट में को जो घुझ तूम जो गातिल नहीं तो अपना वारा कर दो कि मेरी मौत के बाद मेरी बहन को कभी कुई दुख नहीं होने दोगे मैं गादा करता हूँ इससे असने की इसना से चुपा जहांगीन ने जानिस्ता तुमारी नजरों को ठोगा गए वो गहन के उशियां तलाश करते करते जिसन देखे जाल का कैदी बन गया था तुमसे चुपाना चाता था इसलिए कि उसकी मजबूरी कहीं तुमारी मौपत की मौत ना बन जाए अब कोई जाए उसके लिए मौत का फंदा बन रहा है तो फिर उसने चुन के इक्रार चुकिया इसी सवार का जवाब तुमसे पूछने आईगी इसलिए कि वो तुमसे प्यार करता है उसने जुरूर तुमसे कुछना कुछ का होगा जो कुछ तुमें मालूम है मुझे बता दू वो कौन सी मजबूरी है जो कानून की हिवाज़त में उसे सच बोलने से रोक रही है वो कौन सा राज है जो दिल की बात जबान पर नहीं आने देता बता दू राणी, खुदा के लिए बता दू शैद अब तक कुमारी आखो पर्शक की पट्टी बनी हुई है मैं जांगी सा मुकर्म दीखने की कोशिश करूँगी जाहे जिंदगी क्यो रहा जाओ कुछ न पो राणी, कुछ न पूछो यह काल साथ मेरी अमालत है इमें सभाब कर लगा मेरा भाई मुसीवत में और आप आराम सुगए खुदारा कुछ कीजिए अगर मेरे बेगुना भाई को कुछ हो गया तो मैं मर जाओंगी तुम कहती हो कि वो बेगुना है लेकिन जाओंगीर अपने जुरूम के इक्रार कर चुक है लेकिन मुझे तो मुझे तो इस बात में कोई राज मानी नहीं का तो फिर वो राज उसने हमें क्यों नहीं बताया जेल मेरे और तुमारे अलाव और था कौन यह अपने आपको समालो बानो तो जाओंगीर चुझेए जाओंगीर के लिए अफसोस मुझेए लेकिन वह मुझेम है और उसके लिए कुछ नहीं क CRD सकता के मेरे भीया खादीह बैँनका दिल नहीं मानता हो लेकिन पानून के ना कोई बैँन होती शानी, तुम, यह काफ़ाद मुझी जहांगीत देगा था, इनमें उसकी बेपनाहिया और खामुशी करा चुपा हुआ है, यह पढ़का खुजी फैस्टा कर लेना, कि तुम्हें क्या बतना जाए, अच्छा में तरते हुआ है अगर यह साबिस हो जाए कि भी यह बेखुशूर हैं तो, क्या पच्छों यसी बाते कर रहे हैं, चांगीर ने तुम्हारे सामने जिल में क्या का? जो कुछ सामने होता है, कभी-कभी वो भी महज में जर्का फरी होता है तुम जानबूट की हकीकत को जुकला रही हो अगर असल मजर्म कोई और हुआ हो, का? ना मुस्ता तुम बताओ, अगर-गर कानून के हावाले मैं करूँगा परी ही काफ़ा तो देखे, असल मजर्म आप कितना करीब और कानून से कितना दूर है देदी है, तुम्हारी बीडी के आवाद यहां तक सुनाईते हैं क्या तुम समझते हैं, तुम्हारे बाद समझला है, जोर है, ठाकू है लेकिन देदी निकालदात में सब जाली काफ़ात है इसी दुश्मन ने मेरे सोशल स्टेटर्स और मेरे शोरत को नुक्तान पहुचाने के लिए तुम्हारी बीवी को आला एकार बना है, मैंने इसलिए बादो को बहु बनाने के मुखालफत लीगी लेकिन डेदी, बादो हमारे दुश्मन क्यों होगी? वो हमारी दौलत की दोस्त है और ये भूल गई है कि मेरे बाद सब कुछ तुमारा है और तुमारा सब कुछ उसका है अगर वो धीती जी मेरे दौलत पर खज़र करना चाहत लीए तो मैं ऐसा हरगीज नहीं होने कुछा अगर मेरे कोई दुश्मन मुझे कातिल कहेगा कि क्या बेटा भी मुझे कातिल समझेगा और खुद लेकर पुलिस के पास चलेगा और चब तुमारी बीविजाद साजी में पकने जाए तो मेरे पास मत पास, और ना इस कहर में पदम रखता आपकी चुकी गर्दा और खामुश सुरत देखकर मैं समझ गई हूँ आपकी नजर में मिलती मद्धी मेरा भाई कौन मुझे मैं कौन नहीं न पुछ नहीं जानता मुझे और परेशान न करो मुझे और परेशान न करो आपको अपने खुन की असलियत का पता चलाता आप परीशान होगे मेरे मासुम भाई के सर पे फार्जी का फंदा मंजला राट जाते हैं कि मैं खामुश रहूं लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा आप मेरे साथ दे ना दे मैं खुछ सच्चाई को कानूं के कानों तक पचाओंगी लाइए वो काख़ाद काख़ाद? काख़ाद तो मेरे पास नहीं मैं नहीं जानता काख़ाद काहें मैं कुछी नहीं जानता डुप्लिकेट मेरे दुश्मिन मुसमी स्यादे चालाट मेंगी लंकी कुछ जादे ही चालाट मालूम होती है वो यहाँ टुप्ली के एक काघजात लेकर आईची सुबह होने से पहले पहले अजल काघजात कुमारे खब्रे में होना चाहिए टुप्ली करो क्यों जाना का यहाँ तुम यहीं के सारे टिगाने जानते हो यह और तुम यहीं जानते हो यह किस लड़की के बास है और वो काघजात हरहाल ही हाति हुने चाहिए काघजात हो केस काफी सीरिस मालूम होता है लेकिन आप सिकर ना करें मैं उस लड़की को उनी काज़ात में लपेट के ले आऊँगा लेकिन बहुत जज़्दी तुम साब योग गाड़ी में बैठो शेजर ना करो बास अराम करो दुनिया गोल है खोल के अंदर कुछ और है चला तुम फोर उडानी के घर पहुठा और किसा अपर ये सब लोग तो कुर्वानी के बगरे है इनका बंदबस मैं करो तुम जाओ गुलफाम ज़दी करो अबे आता हूँ जढ़ आता हुआ झार आता हुआ आता हुआ आता हुआ आता हुआ ज़दी पलाई आता हुआ झाल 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 कि अच्छा कभी नहीं हो सकता, इन लोगों ने खर कोना कोना चान मारा है, क्यूं मैं सुचिगा, जैसर जमीन खट गरी, और वो शीरिया उतर के अंदर चले गए, फिर एक भारी भरकम से चीज़ दिवार बनके उनके सामने खड़ी हो गए, लेकन इन नगल के अंदों को, कु मैं सुचिगो तो कहूं, कैसर रावजात में एक अंदे में आपके, जाओ, कोना कोना चान मारो, रावजात हादल करने के जिए जाहां से भी मारना पड़े, तो सोचे बगाएंसे तो कभे ना, रावजात न मिले, तो मैं एक एक उज़री बात हुआ, जाओ अंदो, करेंख एक वी रावजाक में तो दो अनार प्रेशक देखी सानवाज़। नहाजीर, तो मारी जिए उनी देए असमार के तक मार, सिर्फ के थेंगे थे उतका फसलाइश जानता, तुम मतालत में एकवारे चुर्म करोगे, और कानून तुम एकवासी की सजा देगा यही जानता, और मैं भी अच्छी तरह जानता हूँ कमके लिए, तुम कानून के साथ आवं करो, कानून तुमे रियाइद देगा, मुझे अपने साथें करनाम बता दो कातिल करने के लिए किसी साथ ही की जरूरत नहीं लिए इस्पेक्टर, उसे एक कातिल होता है और दुछा मक्तूल, मक्तूल के जिसम से बरामत होने वाली कोली है, तुमारे पिस्तॉल के नहीं देगा, उस पिस्तॉल को काम करते हैं, मैंने उसे कहल नहीं देगती है, मुझे य तुम्हें अब तक नशा नहीं हो जब तक वो लोग पकड़े नहीं जाते हैं, नशे नशा नहीं को सब्सक्राइब सुबह हो गई है, अब तक कोई भी वापस नहीं आए जब रहा हो नहीं, आजले अगर रानी और उसका बात अदालत के पहुचने में कामियाद हो गए तो? यह, मुम्किन ही नहीं, अदालत के हर दर्वाजे पर मेरे आथमी पहताते नहीं कि कोई भातो बाहा है, आपकिन ही तक के रहिए मुम्किन ही अजले бег Kelly कर दो कर दो के लिखान चाना का विआस्वा गुलवास गुलफा असाग कमे गुम्राँनी को लेकर अबथ़ फोररण पुँचो लेकर तुमेथ अशालट यो चोद कर नक concerts तुम मेरी फिकार ना करो कुछ फार, चांगीर के सिंदगी पचाने के कुशिश करो शर्णा, जाओ, तुम रानी को लेकरात अरज फारण जाओ, जाओ, देन ना करो राम्राई, जल्दी जाओ सातीय कांएना, जाम्री को लेकरी मुर्णााँ करो जहीं करो कि यहाओ लेकरा, तुमेस चांसीा आख दोलाओ तोलाओके मिलॉर्ड ये दुरुस्त है कि मौका ये वारदात से कुछी को अगेले भाकर देखा गया है लेकिन मैंने जो निशानात महां देखे हैं उससे ये साफ जाहिर होता है कि दढ़ाई तो से जाहिरादियों में हुए मुल्जिम अकेला हर्गिस नहीं था वोर्समार्टम रिपोर्ड के मुदादिस मगतूर के जिसम से निकलने वाली गूली मुल्जिम जहांगीर के कबजे से बरामत होने वाले रिवालबर की भी नहीं थी मुलॉर्ड बाकात पुत मुल्जिम की गिरफदारी के दरगान थासा वक था और मुल्जिम ने इसी वक्स से फाइदा उठाकर वो रिवाल्वर की फैंक ये होगा मुल्जिम की मब्दूर अब्दूर से हांतानी दुश्मनी थी मुल्जिम पुलीस रिपोर्ट के मताबे अपने जून का इक्रार कर चुका है तेहादा मुल्जिम जहांगी को अच्क के हिज़ाम में सदा दी जाए नौजवान ये चीक है कि तुम अपने जुर्म को तस्लीम करते हैं लेकिन वाकियात कुछ इस तरह उल्जी हुए सामने आये हैं ये अदालत कानूनी तकाज़े पूरे करने के लिए तुम्हें एक मुटा और देती है अगर तुम अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हो तो कह सब्सक्राइब अपनी सफाई में कुछ कहने की ताविल होता है तो कानून में बहस की कोई गुजाश नहीं रखती मैं अदालत के दखास करता हूँ कि मुल्दिन जहांगीर को फांसी की सजा दी जाए मेरे भाई को फांसी देना है तो पहले मुझे माव की सजा दीजिए इंस्पेक्टर इस लड़की को अदालत से बहर निकाल दो कोई भी इसनी जगा से नहीं ले एक आदमी की सदम भी मेरी तरफ बढ़े तो मैं इसना आपको गोरी मान लूँ है बानू, बानू में बाती रखती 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 तुमने सिर्फ अपने आपको तक्षिए है अपने जस्पास को सुनी पर लड़काया है अपने खुशियों को पाती दी है लेकिन तुम्हारी बहन तुम ऐसा नहीं करने देगी इसलिए कि तुम बेगुना हूं तुम्हारे पास इसकी बेगुनाइक का त्यास हुदे सबसे बड़ा सुबूर किया है कि मैं जिन्दा हूं तो अगनू अब खानून की बहत नहीं होगी जिस सहब बहन भाई की सवाल करेगी जवाब दो भीया तुम सच क्यों चुपा रही है बो भीया तुम खामोश क्यों हो कह दो कि तुम खान दिल रही हो माका तुमने दूसी एह मैंने भी सिकोद में आपको देगा मेरा तुम्हारा रिष्टा चानून बनाने वाले इंसान ने नहीं इंसान बनाने वाले खुदा ने पैदा किया तुम बेहन के जिन्दगी और सुषी के लिए माथ के दर्वाजे के खड़े हो बेहन तुम से पहले वाले लगाएगी बुला भाईया नहीं तो ये जिन्दगी जिसके लिए तुम पादिपा रहा हो मैं अतने हाथों खतम कर दूंगी सच कहदो भाईया सच कहदो भाईया अपनों मेरे नहीं गोले की आवाज सुनाए देगी मैंने खतल नहीं किया अजड़ साथी मैं बोलूँगा और आप सुनेंगे लेकिन मेरे कुछ कहने से पहले मुझे यकीन दिलाएएगे इस जहाद मेरी बहन को पुरी को नहीं पहुचे ये तुम्हारा जस्बात में वाउता है और कानून चस्पात को नहीं मानता है नहीं मानता हो गपक्रीप साहब मैंने कट लहीं किया ये मेरा जुर्ब नहीं है ये मेरे और बहुत से जुर्ब है मैं वरीब बाब की धर पैदा हुआ ये मेरा जुर्ब मैं एक जवान बहन का भाई हूँ, ये मेरा जुल्ब और ये थी मेरा जुल्ब कि मार्शिर की रिवायत के मतादफ मैंने इसकी शादी थूमधाव से जाए लेकिन इन जराइन के कानून के पास कोई सदान रहा है इसलिए कि ये सब जजबाती जुल्ब और कफीर सहाब ने उच्छे बना दिया कि कानून जजबात को भी रहा है लेकिन जिन्दा इनसान जजबात को अपनी जिन्दगी से कैसे अलब करते कोई ऐसा कानून बना ये जजबात जो जजबात पर नादिस किया जा सके को ऐसा कानून बढाइये कि इंसान जिन्दा रहे और इसके चज़बात को फासिदे दिजाए ये चज़बात और इंसान कौंट शाता चिरू का निए यही चज़बात इंसान के अश्छ कुछी बढ़ते हैं वही फाहिऑ मजबूरी बनजाती है फिर वही मजबूरी मुझ्रिम बनाती है और वही मुझ्रिम खादि कहता थी मेरी कहान उप्री सी है जजट साब मैं बहन के कुशिया चाहता था और अब मुझ्री बेचाया मरे बहन की शादी करने के लिए एक ऐसे शखसी नौपी थी तो मजबूरिया फरीचता है और जो न देता है उसमे मेरी मजबूरी है मेरी इज़ट शराफत अखुतानी भी खिनी है यह एक टैक्सी ड्राइवर हो जालता है और टैक्सी ड्राइवर मुझ्री नहीं कूछता कि वो क्यो जा रहा है किस एंग जा रहा है मेरी ही मजबूरी मेरे के दैसा जाल कुलती जा रहे ही इस सिसमें कभी नहीं निकल सुखे रहे है। मैंने कोशिश कुली है। जाल मेरे की और तब बज़ लगया। फिर मेंचे जोर और स्मगलर कडान दिया। मेरे उसी मजबूरी ने मुझे कातिल भी। रुक क्यों नहीं हो भीया। में नीज नाम से जानते हैं। वो दिन के उजाले में फरिश्ट असीरत। रात की तारीकी में शैतान सूरत है। जच सहाब एक तरफ उ शहर का मजद आत्मी है। और दूसरी तरफ चोर, स्मगलर। मैं किस नाम से पुकारूं उसे कौन सा रूप दिखाऊ। आपको कानून किस-किस को गिरिबतार करेगा। वो कानून से उतना ही दूर है जितना मैं कानून के परीब हूँ। खायशात मेरी थी जो मजबूरियां बनकर पिखने के लिए उसके पास गई। इसने मेरी मजबूरियां खरीद ली और अपने जुर्म मुझे दे ली। मैं मुझरिम हुजच सहाब, कातिल हूँ। भी जुर्वन रहा भीया। मुझे और कुछ कहने पर मजबूर है सरबानो, मैं डरता हूँ। कानून तुम्हारी हिफादत करेगा। तुम अदालत में खड़े हो, तरने की कोई जुरूरत नहीं। अपनी मौत से जरता तो इस कटेहरे में क्यूं खड़ा होता जजच सहाब। जड़ तो इस बात का है कि अब तक वो अब्दुल का कातिल है। फिर मेरी बहन का कातिल भी बन जाएगा। मुझे वो जिंदगी नहीं चाहिए जो तुम्हारी मौत के बद्रे मिले। तुम्हार से पोला के भईया। नहीं तो इस अदाले से मेरी लाज लेके जाओगे। जड़ सहाब। मैं आपको उसका नाम भी बद्राओगा। और उसकी सूरत भी दिखाओगा। बुम्हार। माश्रे का मौस्रे जादमी तुसाइटी का परिष्टा सीरत इंसाम दे ठारून। जो चोड मंगला है और कातिल है। तुमने दिल्चर्प सुनाई है। लेकिन जानते हो शहर के इतने बड़े आदमी पर ऐसे संगीन इल्जामात आयद करने के लिए तुम्हारे पास सुमूत होना चाहिए। शहर के इतने बड़े आदमी के खिलाफ कानून आज तक कोई सुमूत में दे सका हूँ। तो तो पिल मैं कहा खिला हूँ। वपील जाहब, सुमूत मेने पास नहीं। मिलाट, मुल्जिम जहांगीर ने एक मन घड़क कहानी सुनाई है। जिसमे कोई सचाई कोई सदाकत ही। मुल्जिम ने महद अदालत का वक्त जाया किया है। अपनी सफाई में मुल्जिम एक भी ठोस सुमूत पेश नहीं कर सका। मैं अदालत के दखास करता हूँ। मुल्जिम को गत्ल के इल्जाम में सजा मौत दी जाए। जहां कद्स के मुकद्मों के फैसले पे हैं वो अदालत नहीं है। हाँ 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 है। जरा सिग्रेट कोई तो लगवा दो। अब चल। हालात और वाकियात को सामने रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि मुल्जिम जहांगीर ने अब्दुल को कतल किया है। लहाजा अदालत मुल्जिम जहांगीर को जेरे दफ़ा 302 का जीरात पाकिस्तान हैंगी जेता हाँ जड सहाप। खैसला सुनाने से पहरे इन काफ़ास को पढ़ लीजी है। आनून अथमुजरम को पहचाने में गलती नहीं करेगा। झालत मुल्जरम को जजी करेगा। झाल झाल छेठ हारून, अदालत तुम्हें हुक्म देती है, गट्यारे में आकर अपने खिलाफ इल्जामात का जवाब दूए हारून, अदालत तुम्हें से जवाब तल्ब करती है इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर तुम्हीत ऑल ज़जः दैए पर्द कान भर्द mom करतनो पर्द दो करतनो मैं मुस्वमी हारून जहांगीर के लगाए हुए तमाम इल्जामत को दुरूस तस्मिम करता हूँ जहांगीर की तरह एक दिन मेरी मुझबूरी भी मुझे इसी जाल में ले आई थी जिसे मैं जीते जी ना काट सका दस्तफ़त हारून अदाले प्रेट हारून के इकरार जर्म और खुदकुशी की बिना पर समझती है के मुल्जम जहांगीर महद अपनी मजबूरी की वज़ा से मुझरम बना उससे रादिस्ता कोई जर्म नहीं किया बलके हाथ साथ का शिकार होता रहा अदाल हालाग को नजर अंदाज नहीं कर सकती लहाज़ा मुल्जम जहांगीर को बाइज़त बरी किया जाता है वो गारी फिर सकाया आप हो गई है जी की चुपोम इस्टी काई? तेरी कारी वक्त देखे तो खराब होती है क्या कहते है आज छुटी है कल आज गरी बात भॉसमति टेक्सी ठीक नहीं होगी तो अरथ धंदा बं रहेगा प भुटभार औन गाड़ी है जी बता के तो खराब होती है आजाते हैं बड़ेो, अब उसकी बात तो समझज़े, यह वो क्या कह रहा है, जब हम लोगों ने फैसला ही कर लिया है, तो उसे भी बता दी। क्या कहते हैं तुम ही बता दो यार अच्छा हूँ सुनो मिया हम दोनों ने फैसला कर लिया है बुरा नमनाना तुम्हाई गारी अक्सर खराब रहती है अगले संदे को बारात लियाओ और छोटे मिस्ट्री को अपने घर लेगाओ खीक है ना चलो ताश की बादी लगे अच्छा की बादी लगे